आज हम बात कर रहे हैं टेप वॉर्म्स और उसकी वजह से होने वाले डिजीज़ेस के बारे में। दो मेन स्पीसीज़ हैं टेप वॉर्म के जो डिजीज़ कॉज करता है, जिनमें से एक है टेनिया सैजिनेटा, जिसे बीफ टेपवर्म भी कहा जाता है। ये काउस में पाया जाता है। और दूसरा है Taenia solium, जिसे पोर्क टेपवर्म भी कहा जाता है। पोर्क मतलब ये पिग्स में पाया जाता है। Tapeworm की वजह से जो डिजीज़ होता है उसमें से मेन है टेनियासिस और दूसरा हो सकता है सिस्टीसर्कोसिस, जो होता है सिस्टीसर्कस की वजह से, टेपवर्म के सिस्टीसर्कस की वजह से। ये जो Taenia solium है ये दोनों कॉज कर सकता है, टेनियासिस भी कॉज कर सकता है और सिस्टीसर्कोसिस भी कॉज कर सकता है ह्यूमन बॉडी में। और जो टेनिया सैजिनेटा है वो ह्यूमन बॉडी में सिर्फ टेनियासिस कॉज कर सकता है। आज हम बात कर रहे हैं Taenia solium के लाइफ साइकिल के बारे में, यानी कि पोर्क टेपवर्म के बारे में। यह है ह्यूमन बॉडी। अब ह्यूमन बॉडी में ये टेपवर्म आता कैसे है? टेपवर्म का जो इन्फेक्टिव स्टेज आता है ह्यूमन बॉडी में वो है सिस्टीसर्कस। जब कोई पोर्क यानी कि पिग का मीट इन्फेक्टेड होता है टेपवर्म से, Taenia solium से, यानी कि उनके अंदर टेपवर्म का सिस्टीसर्कोसिस प्रेजेंट होता है, उस मीट को कहते हैं मिजली पोर्क, यानी कि उस पिग के मीट को कहते हैं मिजली पोर्क। जब वो मिजली पोर्क हम लोग कंज्यूम करते हैं, ह्यूमन कंज्यूम करता है, which is the infected pig meat, measly pork, तब जो सिस्टीसर्कस है Taenia solium का वो हमारी बॉडी के अंदर आता है थ्रू आवर माउथ। अब ये ट्रैवल करता है हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट में। अब ये ट्रैवल करते करते इसका थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं जब तक ये पहुंचता है हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में। अब क्या चेंजेस होते हैं? ये है cysticercus larva of Taenia solium. ये सिस्टीसर्कस स्टेज है। इसे ब्लैडर वॉर्म भी कहा जाता है क्योंकि ये ब्लैडर की तरह देखने में लगता है। इस स्टेज में जो Taenia solium का मतलब एडल्ट का जो हेड होने वाला है वो हेड इसके अंदर इन्वेजिनेटेड रहता है। इसके नेक्स्ट स्टेप में वो जो हेड है, हेड ऑफ Taenia solium जिसे स्कॉलेक्स भी कहते हैं, वो बाहर निकलने लगता है, यानी कि इवैजिनेट करने लगता है सिस्टीसर्कस लार्वा के अंदर से। और धीरे धीरे इस स्कॉलेक्स यानी कि हेड के ऊपर कुछ सकर्स दिखने लगते हैं और कुछ हुक्स दिखने लगते हैं। और इस सकर और हुक के ज़रिए ये जब स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचता है तब वो स्मॉल इंटेस्टाइन के वॉल में स्टिक हो जाता है। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचने के बाद ये धीरे धीरे बड़ा होता है और एक एडल्ट टेपवर्म बन जाता है। तो ये एक एडल्ट टेपवर्म है। एडल्ट टेपवर्म का तीन हिस्सा होता है। एक है हेड जिसे स्कॉलेक्स भी कहते हैं, दूसरा है नेक और तीसरा है जो बॉडी है उसे कहा जाता है स्ट्रोबिला।
The whole body is the strobila. अच्छा, स्कॉलेक्स यानी कि हेड में चार सकर्स होते हैं और सकर्स के ठीक ऊपर दो रो ऑफ हुक्स होते हैं, two rows of hooks present होते हैं और इस हुक्स में हुक्स रहने वाले रीजन को कहा जाता है rostellum. This region is called rostellum. ये हो गया हेड। अब हेड के बाद आता है नेक और नेक के बाद आता है द स्ट्रोबिला। Tapeworm का जो स्ट्रोबिला होता है वो सेगमेंटेड होता है और हर एक सेगमेंट में मेल और female both sex organs present होते हैं, यानी कि एक एक सेगमेंट स्वयं संपूर्ण होता है, ठीक है। और इस एक एक सेगमेंट को कहा जाता है प्रोग्लॉटिड। जो सेगमेंट नेक के पास होते हैं वो इमैच्योर प्रोग्लॉटिड्स होते हैं, उसके बाद वो धीरे धीरे मैच्योर होते हैं और सबसे ज़्यादा मैच्योर प्रोग्लॉटिड को कहा जाता है ग्रेविड प्रोग्लॉटिड। इसके अंदर बहुत सारे फर्टिलाइज्ड एग्स प्रेजेंट होते हैं और बहुत ज़्यादा मैच्योर होने के बाद ये प्रोग्लॉटिड, ग्रेविड प्रोग्लॉटिड एक एक करके उसके बॉडी से सेपरेट हो जाता है और ह्यूमन स्टूल यानी कि फीसिस के ज़रिए बॉडी के बाहर आता है और उसके अंदर जो एग्स रहते हैं उसे रिलीज़ कर देता है। तो ये है एडल्ट Tapeworm यानी कि Taenia solium जो स्मॉल इंसान के स्मॉल इंटेस्टाइन में हुक और सकर्स के ज़रिए चिपका हुआ है स्मॉल इंटेस्टाइन के वॉल में। अब ये जो ग्रेविड प्रोग्लॉटिड है इसके अंदर बहुत सारे फर्टिलाइज्ड एग्स प्रेजेंट हैं। ये प्रोग्लॉटिड इस पूरे बॉडी से अलग हो जाएगा और स्मॉल इंटेस्टाइन से ट्रैवल करके लार्ज इंटेस्टाइन से होके ये ह्यूमन फीसिस के साथ ग्रेविड प्रोग्लॉटिड बाहर निकल जाएगा और बाहर निकलते निकलते कभी-कभी इसका रैप्चर हो जाता है और जो एग्स होते हैं वो भी फीसिस में, ह्यूमन फीसिस में प्रेजेंट होते हैं। फीसिस के ज़रिए ये eggs and gravid proglottid human infected human body के बाहर आता है, यानी कि एनवायरनमेंट में आ जाता है। अब ये एग्स किसी भी चीज़ को इन्फेक्ट कर सकता है। अब ये एग जब बाहर आता है with the faeces of human, the infected human, अब ये पानी को कंटामिनेट कर सकता है या फिर किसी ग्रास को या वाटर प्लांट को कंटामिनेट कर सकता है। Taenia solium का जो सेकेंडरी होस्ट है वो है पिग और प्राइमरी होस्ट है ह्यूमन, क्योंकि ये अपना सेक्सुअल साइकिल ह्यूमन में स्पेंड करता है इसलिए ह्यूमन इसका प्राइमरी होस्ट है और एसेक्सुअल साइकिल इसका पिग के अंदर होता है इसीलिए पिग इसका Taenia solium का सेकेंडरी होस्ट है। अब ये पिग जो होता है ये ह्यूमन फीसिस को खाता है। जब ये ह्यूमन फीसिस को खाता है तब अगर उसके अंदर ग्रेविड प्रोग्लॉटिड या फिर Taenia solium का एग प्रेजेंट होता है वो चला जाता है पिग की बॉडी में, यानी कि वो पिग के मुंह से पिग के बॉडी के अंदर जाता है और पिग के गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट में ट्रैवल कर सकता है।
और ये इन्फेक्टेड प्लांट के ज़रिए भी पिग के बॉडी में जा सकता है, इन्फेक्टेड ग्रास के ज़रिए। अब ये है पिग का गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट। अब जो एग्स हैं वो पिग के गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट में पहुंच चुका है। अभी एग्स में भी कुछ चेंजेस आएंगे, तो चलिए देखते हैं कि ये एग्स में क्या चेंजेस आते हैं जब ये पिग के गट में होता है। ये जो एग होता है इसका जाइगोट जब बन के एग बनता है उसके बाद उसका डिवीजन होता है। सिंगल स्टेज के सिंगल सेल स्टेज के बाद इसके मल्टीपल सेल्स बनते हैं और धीरे धीरे ये एक स्ट्रक्चर बनाता है जिस स्ट्रक्चर का नाम है ऑन्कोस्फीयर। इस ऑन्कोस्फीयर के अंदर छः हुक वाला हेक्साकैंथ प्रेजेंट होता है और इसके चारों ओर एक शेल होता है। तो ऑन्कोस्फीयर बेसिकली एक सिस्ट है जिसके अंदर हेक्साकैंथ प्रेजेंट है, यानी कि सिक्स हुक वाला लार्वल स्टेज। तो ये है एनसिस्टेड हेक्साकैंथ और ऑन्कोस्फीयर। अब ये ऑन्कोस्फीयर जब पिग के गट में यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचता है तब स्मॉल इंटेस्टाइन में जो एल्कलाइन एनवायरनमेंट होता है वो जाकर इस ऑन्कोस्फीयर के आउटर लेयर यानी कि एक शेल को डिज़ोल्व कर देता है। अब यही जब ऑन्कोस्फीयर का एक शेल डिज़ोल्व हो जाता है तब उसके अंदर जो हेक्साकैंथ प्रेजेंट था वो बाहर आ जाता है। ये है हेक्साकैंथ जिसके अंदर छः हुक्स प्रेजेंट हैं। अब ये हेक्साकैंथ क्या करता है, ये हेक्साकैंथ अपने हुक्स के ज़रिए पिग के गट में यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में हुक्स के ज़रिए इंटेस्टाइन के वॉल में स्टिक कर जाता है, मतलब अटक जाता है। और इसके बाद स्मॉल इंटेस्ट पिग के स्मॉल इंटेस्टाइन को इन्वेड करके ये इसके ब्लड स्ट्रीम के ज़रिए लास्ट में जाकर पहुंचता है पिग के मसल में। जब ये पिग के मसल में पहुंचता है तब ये हेक्साकैंथ से धीरे धीरे बन जाता है सिस्टी सर्कस। सिस्टी सर्कस वही इन्फेक्टिव स्टेज है जो ह्यूमन कंज्यूम करते हैं। अब ये सिस्टी सर्कस रह जाता है पिग्स के मसल में। जब ये वो मसल पिग के वो मसल्स एज अ मीट खा लेते हैं इंसान, तब वो सिस्टी सर्कस लार्वा ह्यूमन के बॉडी में फिर से पहुंच जाता है और एक और ह्यूमन को इन्फेक्ट करता है। इसको कहा जाता है टेनियासिस डिजीज़। इसके अलावा भी Taenia solium की वजह से ह्यूमन बॉडी में एक और डिजीज़ हो सकता है। वो क्या हो सकता है? ह्यूमन जो पिग के मीट को खा रहे थे यानी कि पॉर्क को खा रहे थे, उसकी वजह से उनके बॉडी में सिस्टी सर्कस जा रहा था। लेकिन अगर ह्यूमन एग्स को खा ले, सिस्टी सर्कस को ना खा के अगर ये कंटामिनेटेड एग्स को खा ले, यानी कि कुछ वेजिटेबल्स या प्लांट के ज़रिए जिसके अंदर एग्स प्रेजेंट है Taenia solium के, उसको खा ले तो ये एग पहुँच जाता है ह्यूमन की गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट में। जो पहले सिस्टी सर्कस पहुँच रहा था, अब एग पहुँच रहा है हमारे जीआई ट्रैक्ट में। अब जब ये एग पहुँचता है, एग का सेम डिवीज़न होता है जैसा पिग के गट में हुआ था। ये एग से बनता है धीरे धीरे ऑन्कोस्फीयर, और ऑन्कोस्फीयर का शेल डिज़ोल्व होता है हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन के एल्कलाइन एनवायरनमेंट में, और जो निकल के आता है वो होता है hexacanth. और वो hexacanth जाके इंसान के स्मॉल इंटेस्टाइन में वॉल को इन्वेड करता है। इन्वेड करके इंसान के मसल में या फिर ब्रेन में या फिर अलग-अलग जगहों पे पहुंच जाता है। पहुंचकर वहाँ पर इंसान के मसल में या ब्रेन में वो बनाता है सिस्टी सर्कस, जो पहले पिग के मसल में था। अब अगर इंसान एग्स को कंज्यूम करता है तो इंसान के मसल में ये सिस्टी सर्कस बनता है, और इसकी वजह से बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं, और इसी डिज़ीज़ को कहा जाता है Cysticercosis इन ह्यूमन, जो Taenia solium की वजह से हो सकता है।